Hey guys, welcome back to Sartaz sir की क्लास। आज हम फिर से न्यूज़पेपर्स में से आर्टिकल्स, न्यूज़ वगैरह सब ट्रांसलेट करके देखेंगे। एक आर्टिकल है, सबसे पहला वाला ये, इसके बाद एक और करेंगे जो इस वक्त आप देख रहे हैं। इसे इंग्लिश में, जो ये इंग्लिश में इसे हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं। तो मेरे साथ चलिए, आइए, इससे आप नई नई वर्ड मीनिंग्स भी सीखेंगे और कुछ कमाल कमाल की चीज़ें भी। शुरुआत करते हैं। ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक आर्टिकल है। देखिए क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखिए। व्हेन वर्किंग ऑन लैपटॉप्स। अब व्हेन का मतलब होता है वैसे तो कब, लेकिन क्योंकि यहाँ पर कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है और जब डब्ल्यू एच फैमिली के बाद हेल्पिंग वर्ब ना हो तो उसका मतलब हो जाता है जब। तो इसका मतलब है जब आप किसी लैपटॉप पर काम कर रहे हो, when you are working on laptops, जब आप लैपटॉप पर काम कर रहे हो। Placing the screen at the height lower than your eye level. अब देखिए प्लेसिंग, प्लेस का मतलब होता है रखना, तो प्लेसिंग यानी रखना स्क्रीन को। अब लैपटॉप की बात हो रही है तो लैप को, लैपटॉप की स्क्रीन को हाइट से लोअर रखना। किसकी हाइट से? योर आईज, आपकी आंखों की हाइट से या लेवल से अगर आप नीचे रखते हैं, you can lead to slouching. अब स्लाउचिंग इसका क्या मतलब है? देखिए स्लाउचिंग एक बहुत अच्छा वर्ड है और इसका मतलब होता है सुस्ती, है ना। सुस्ती भी होता है या कंधे लटकाकर या हाथ लटकाकर, मतलब जब बड़ा सुस्त सा हो जाता है ना इंसान तो उसे स्लॉच कहते हैं। सो, अगर आपके जो लैपटॉप की स्क्रीन की हाइट है वो आंखों से नीचे रहती है, यानी कि आपको झुकाकर आंखें देखना पड़ता है, आ, लैपटॉप को झुककर देखना पड़ता है, तो आप स्लॉचिंग के शिकार हो सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं लीड, लीड का मतलब होता है यानी ये चीज़ आपको ले जाएगी स्लॉचिंग की तरफ। लीड मतलब ले जाना या शिकार कर देना। विच कैन कॉज, अब ये कॉज है जो वजह बन सकती है। कॉज का मतलब होता है वजह। क्या मतलब होता है? वजह। जैसे किसी भी चीज़ की वजह कहते हैं ना बिकॉज, तो बिकॉज का मतलब के कारण, तो ऐसे ही वजह, कॉज का मतलब वजह। लोअर बैक इश्यूज यानी कि बैक इश्यूज की, बैक, लोअर बैक इश्यूज की वजह बन सकती है। अब कौन कौन से बैक इश्यूज, इसमें एक एक्सप्लेन भी किया है, लाइक सर्वाइकल पेन, जैसा कि वो गर्दन का दर्द होता है ना, सर्वाइकल पेन उसे बोलते हैं, सर्वाइकल पेन की वजह बन सकती है। अब क्या कह रहा है, बहुत खास बात कह रहा है, invest in a laptop stand, यानी पैसा खर्च कीजिए, इन्वेस्ट कीजिए, खर्च कीजिए, किसके अंदर खर्च, इन्वेस्ट मतलब खर्च कीजिए इन अ लैपटॉप स्टैंड, एक लैपटॉप स्टैंड पर, मतलब कुल मिला के कह रहा है एक लैपटॉप स्टैंड खरीद लीजिए, है ना। और यूज या फिर इस्तेमाल कीजिए स्टैक। अब ये बहुत खास वर्ड है एस टी एस सी के, स्टैक। स्टैक का मतलब होता है ढेर, मतलब एक के ऊपर एक के ऊपर एक जब किसी चीज को लगा देते हैं ना तो ढेर हो जाता है, ऑफ बुक्स या किताबों के ढेर को। तो ये कह रहा है या तो पैसा खर्च कीजिए, एक लैपटॉप स्टैंड ले लीजिए, या फिर अगर वो नहीं लेना चाहते हैं तो use a stack of books, तो किताबों का एक ढेर इस्तेमाल कर लीजिए, चार पांच किताबें एक दूसरे के ऊपर रख लीजिए।
टू एलिवेट, अब एलिवेट का मतलब होता है उठाना, जैसे एलिवेटर होता है ना, वो उठाने वाली मशीन, ठीक है, तो उठाना, तो एलिवेट, टू एलिवेट, उठाने के लिए द लैपटॉप, लैपटॉप को। तो अब तक ये पता चला कि अगर आप लैपटॉप पे काम करते हैं और उसकी स्क्रीन अगर आपकी आंखों से नीचे रहती है तो भैया तुम बैक, बैक पेन वगैरह हो सकता है, तो इसलिए या तो इन्वेस्टमेंट कर लो, थोड़ा सा पैसा खर्च कर लो, एक लैपटॉप स्टैंड ले लो, या किताबों का ढेर, स्टैक ऑफ बुक का इस्तेमाल करो एलिवेट यानी ऊपर उठाने के लिए द लैपटॉप। अब बहुत अच्छी चीज़ आ रही है, a good rule of thumb, ये याद रखिएगा ये वाला फ्रेज, ये पूरा एक साथ मिला के है। A good rule of thumb, इसका मतलब होता है अच्छा फैसला, अच्छा फैसला, तो अच्छा फैसला जो दिमाग से लिया गया हो, मतलब जो सूझबूझ से लिया गया हो। A good rule of thumb, एक अच्छा फैसला ये हो सकता है, क्या हो सकता है बता रहे हैं, इज टू मेक श्योर कि आप देख ले, मेक श्योर पक्का कर लेना, देख लेना। एक अच्छा फैसला ये हो सकता है कि आप ये पक्का कर लें दैट कि your eyes should naturally hit, आपकी आंखें जो हैं वो नेचुरली हिट करनी चाहिए, सीध में होनी चाहिए, टकराना, सीध में होना। The top third of laptop your screen, यानी आपके लैपटॉप की जो स्क्रीन है उसका टॉप थर्ड पार्ट कम से कम आपकी आंखों की सीध में होना चाहिए। पूरा लैपटॉप भले ही ना हो, टॉप थर्ड पार्ट, एक तिहाई हिस्सा ऊपर का कम से कम आपकी आंखों की सीध में हो जब आप गर्दन सीधी करें। Your screen when you are looking, जब किस वक्त सीध में हो, जब आप स्क्रीन पर देख रहे हो। स्ट्रेट का मतलब होता है सीधा, सामने, सीधा भी होता है, सामने भी होता है, है ना, बहुत सारे वर्ड होते हैं इसके मतलब होते हैं, सामने देख रहे हो अपनी स्क्रीन पर। तो ये बहुत ही बढ़िया जो है एक आर्टिकल है कि भाई लैपटॉप के बारे में बात हो रही है और वो कह रहा है कि लैपटॉप को एक तो गर्दन झुका के काम मत किया करो, बेहतर होगा कि उसमें इन्वेस्ट कर लो, एक लैपटॉप स्टैंड ले लो, अगर नहीं ले सकते हो तो स्टैक ऑफ बुक्स यानी किताबों के एक बंडल का इस्तेमाल कर लो ताकि एलिवेट हो जाए, वो ऊपर आ जाए। और सबसे अच्छा फैसला, good of rule, a good rule of thumb, सबसे बढ़िया फैसला दिमाग का काम ये है, इज टू मेक श्योर कि इस बात को सुनिश्चित कर लो, पक्का कर लो, that your eye should naturally hit the top third of your screen, कि कम से कम आपकी आईज जो है वो लैपटॉप के टॉप थर्ड पार्ट को हिट कर रही हो जब आप स्क्रीन की तरफ देखें। तो ये एक बड़ा प्यारा आर्टिकल। एक और करते हैं, मैंने यहाँ पहले से ही रेडी किया हुआ है। देखिए ज़रा इस आर्टिकल पे नज़र मारिए, ये बड़ा प्यारा सा आर्टिकल है और इस आर्टिकल को बनाने में बहुत मज़ा आने वाला है। चलिए मैं इधर कर देता हूँ ताकि फोटो वगैरह ना आए। तो देखिए कैफ़े हट, ये एक दुकान के बारे में बात हो रही है, कैफ़े हट, ठीक है ना, यहाँ ऊपर तस्वीर भी है, वो मैंने हाइड कर दिया। दुकान है कमला नेहरू कॉलेज में। अब इस दुकान के बारे में बात हो रही है, बहुत बढ़िया आर्टिकल है, इसको पढ़ते हैं। रनिंग द कॉलेज कैंटीन, अब रन माने होता है दौड़ना, लेकिन कोई भी बिजनेस, जैसे कॉलेज कैंटीन की बात हो रही है, दुकान हो, मकान हो, कोई भी बिजनेस हो, चलाना, उसको चलाना रन कहलाता है। तो रनिंग द कॉलेज कैंटीन, अब रनिंग में आईएनजी लग गया, रन में आईएनजी लगे तो चला रहे हैं।
चला रहे हैं कॉलेज कैंटीन सिंस 2001, सन 2001 से। कौन चला रहे हैं, अब उनका नाम सुनिए, इज रंजीत ग्राइया। अब देखिए जो कि 45 साल के, अब रंजीत जी की यहाँ पे एज भी लिख दी है, खाली 45 लिखा तो हमने आइडिया लगा लिया ये एज ही है। आगे क्या लिखा है, हु, अब हु जो, कौन जो, रंजीत की बात हो रही है, रंजीत जी के बारे में बता रहे हैं। हु रिसेंटली, जिन्होंने हाल ही में, रिसेंटली का मतलब होता है हाल ही में, सेटअप, अब देखिए बहुत बढ़िया वर्ड है सेटअप। सेटअप का मतलब होता है, वैसे तो चीजों को लगाना, सेटअप कर लिया जी, ठीक है, शुरू करना भी होता है, शुरू करना, ठीक है, जैसे कोई बिजनेस आप शुरू करें तो बिजनेस आपने सेटअप किया है, ठीक है ना। Setup his own little cafe, जिन्होंने सेटअप ओन, ओन का मतलब होता है खुद का, खुद का, ठीक है ना, अपना खुद का लिटिल कैफे, एक लिटिल कैफे शुरू किया है। विदिन, विदिन का मतलब के अंदर अंदर, द कॉलेज प्रेमिसेस। अब देखिए प्रेमिसेस का मतलब होता है परिसर, यानी कॉलेज का जो इलाका है, कॉलेज के अंदर का जो ग्राउंड है या कॉलेज के अं-, अंतर्गत जो जमीन आती है उसे प्रेमिसेस कहते हैं। तो कॉलेज प्रेमिसेस के अंदर खोला है इन्होंने कैंटीन, लिटिल कैफे खोला है। सेलिंग कोल्ड बेवरेजेस, एक तो कोल्ड बेवरेजेस यानी कि नाश्ते का सामान आप बोल लीजिए, खाने पीने का सामान ठंडा, ठीक है ना, वो सेल कर रहे हैं। एंड मैगी, और क्या सेल कर रहे हैं, और मैगी, ठीक है। The trick is to find exactly who needs. अब इनकी ट्रिक क्या है, ट्रिक है फाइंड, ये तलाशने की, एग्जैक्टली हु नीड्स व्हाट, किसको क्या चाहिए। देखिए हु नीड्स व्हाट, किसको क्या चाहिए। एंड I know, और ये कहते हैं कि मुझे पता है द नॉर्थ इंडियन, जो नॉर्थ इंडियन लोग हैं वो प्रेफर, प्रेफर मतलब चाहना, वो चाहते हैं, चाहते हैं क्या, क्या प्रेफर करते हैं, है ना, क्रीमी कॉफी, उन्हें क्रीमी कॉफी पसंद है ज्यादातर। एंड और साउथ इंडियन, जो ये तो नॉर्थ इंडियन है जो क्रीमी कॉफी पसंद करते हैं, और ये कहते हैं जो साउथ इंडियन लोग होते हैं ना, प्रेफर स्लाइटली, स्लाइटली का मतलब होता है थोड़ा बहुत, बिटर टेस्ट, बिटर का मतलब होता है कड़वा या बेहद खट्टा जो कड़वे के नजदीक हो, बिटर, ठीक है ना, टेस्ट। ही सेज, वो कहते हैं, क्या कहते हैं, अनन्या मानी त्रिपाठी या अनन्या मनी त्रिपाठी, इंग्लिश में नाम है तो प्रोनाउंसिएशन थोड़ी अलग हो सकती है। अनन्या मनी त्रिपाठी जो है a first year political science honours student, जो कि अब इनके बारे में भी लिखा है, ये अनन्या के बारे में बात कर रहे हैं जो कि एक first year political science student है और ब्रैकेट में ऑनर्स भी लिखा है। सेज, वो कहती हैं, से मतलब कहना, तो से का मतलब हम जानते ही है, से का मतलब होता है कहना, है ना। तो सेज कहती हैं I don't like milk products, मुझे मिल्क प्रोडक्ट्स यानी दूध से बनी चीजें पसंद नहीं है, बट लेकिन हाँ आइस्ड टी, आइस्ड का मतलब होता है जमी हुई, आइस्ड है ना, जमी हुई या बेहद ठंडी, ये भी बोल सकते हैं ना, जमी हुई, फ्रोजन भी बोलते हैं इसको, फ्रोजन है ना, फ्रोजन जमी हुई, बेहद ठंडी, क्या पसंद है, टी। ही मेक्स, ही मेक्स जो वो बनाते हैं, अब इनके बारे में होगा जो बनाते हैं, जो बनाते हैं बहुत पसंद है इन्हें, ये स्टूडेंट कह रही हैं। विद द शुगर, इसमें वो डालते हैं शुगर या शुगर के साथ, एंड फ्लेवर्ड सिरप, और फ्लेवर्ड यानी कि फ्लेवर्ड का मतलब होता है बहुत ज़्यादा टेस्टी, अलग अलग फ्लेवर के, जिसमें स्ट्रॉबेरी फ्लेवर हो गया या कोई और फ्लेवर हो गया, सिरप। अब सिरप का मतलब होता है पानी का घोल या उस फ्लेवर का घोल। मेक्स इट डिलीशियस, डिलीशियस का मतलब होता है स्वादिष्ट, यानी भाई साहब बहुत ज़्यादा जो है स्वादिष्ट है ना, एनर्जी आ जाती है। और ये वाला हिंदी में लिख दिया इन्होंने, एनर्जी आ जाती है। तो कुल मिला के इन्होंने कैफे खोला है कमला नेहरू कॉलेज के अंदर, 2001 से चला रहे हैं, और इन्हें टेस्ट के बारे में पता है नॉर्थ इंडियन को क्या पसंद है, साउथ इंडियन को क्या पसंद है, और अलग अलग चीज़ें इन्होंने इस्तेमाल की हैं इसमें। सो गाइज आज के लिए इतना ही। चलिए और आर्टिकल्स आपके लिए ऐसे ही न्यूज़पेपर्स के लाता रहूँगा। तब तक के लिए इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Bye bye, take care.